Hello everyone, welcome back to Yum Mantra. तो आज की जो स्पेशल रेसिपी है वो है Christmas special rum cake, जिसमें हम बहुत सारे कलरफुल Nuts का यूज़ करने वाले हैं, जैसे कि क्रिसमस का फेस्टिवल होता है। बहुत ही ज़्यादा स्पंजी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी बनने वाला है आज का ये केक। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। तो यहाँ क्रिसमस plum cake बनाने के लिए सबसे पहले हमें करना है Nuts को सोक। तो यहाँ मैंने कुछ ब्लैक रेजिन्स ली हैं, उसी के साथ यहाँ मैंने कुछ ब्राउन रेजिन्स ली हैं और ग्रीन रेजिन्स ली हैं। आपके पास जो अवेलेबल हो घर में आप वो Nuts का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैंने कुछ मिक्स टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल किया है, उसी के साथ यहाँ मैंने कुछ रेड कलर की चेरीज़ ली हैं। और अब उसी के साथ यहाँ मेरे पास कुछ सीड्स रखे हुए थे, तो जिसमें से मैंने वाटरमेलन सीड्स का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ मैंने कुछ बादाम और काजू को चॉप करके रखा हुआ था इस तरह से, तो मैंने वो थोड़ा ऐड किया है। जो हम plum cake बनाते हैं उसमें जो Nuts की क्वांटिटी होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, इसलिए मैंने सभी की थोड़ी ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी इस्तेमाल की है। थोड़े से मैंने खजूर को काट के रखा हुआ था, ये भी मैंने इसमें ऐड किए हैं। कुछ मेरे पास येलो कलर की टूटी फ्रूटी थी तो मैंने उनको भी ऐड कर दिया है। अब यहाँ इसमें मैंने एक कप Orange Juice डाला है और उसी के साथ यहाँ मैंने 80 ml रम का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहते हैं तो आप रम को स्किप कर सकते हैं, आप सभी Nuts को सिर्फ और सिर्फ Orange Juice में भी सोक कर सकते हैं। अब हम एक बार सभी को मिक्स कर लेंगे। हमें जूस की इतनी क्वांटिटी लेनी है कि जितने हमारे Nuts हैं वो अच्छे से आराम से सोक हो जाए। अभी यहाँ पे मुझे थोड़ी सी जूस की क्वांटिटी कम लग रही है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूस और डाल के इसको ओवरनाइट सोक होने के लिए फ्रीज में रख दूँगी। Nuts को यहाँ मैंने ओवरनाइट सोक होने के लिए रखा था। अगर आप चाहते हैं तो आप इसको 24 आवर्स के लिए भी सोक कर सकते हैं। और अगर कभी आपका plum cake बनाने का मन है बट आपने Nuts को सोक करके नहीं रखा है तो आप इसको दो घंटे के लिए भी सोक करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी यहाँ केक में डालने के लिए हमें एक दालचीनी का पाउडर तैयार करना है। इसका जो फ्लेवर है वो केक में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो ये डालना बहुत मैंडेटरी है। जिसमें मैंने दालचीनी ली है, मैंने एक इलायची ली है, दो लौंग ली हैं और थोड़ा सा टुकड़ा मैंने जायफल का लिया है। इन सभी को ग्राइंडर में पीस लीजिए और इसका एक पाउडर बना के तैयार करके रख लीजिए। अब यहाँ मैंने ली है एक कढ़ाई, जिसमें मैं डाल रही हूँ दो तिहाई कप चीनी। हमें यहाँ चीनी को कैरेमलाइज़ करना है, बट यहाँ हम पानी ऐड नहीं करेंगे। इसको हमें मेल्ट करना है और जो फ्लेम है उसको हमें हाई रखना है। ये प्रोसेस मैंने तेज़ फ्लेम पे इसलिए किया है ताकि जो चीनी है वो जल्दी मेल्ट हो जाए। और अभी आप देख सकते हैं चीनी जो है वो अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसका जो कलर है वो भी ब्राउन हो गया है। तीन से चार मिनट का समय लगेगा इस प्रोसेस में। तीन से चार मिनट के अंदर चीनी मेल्ट हो जाएगी और इस तरह से डार्क ब्राउन कलर आने तक हमें इसको मेल्ट होने के लिए छोड़ना है।
अभी यहाँ इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ और इसको चलाते रहिएगा, पर पानी जो है वो बहुत आराम से इसमें ऐड करना है, क्योंकि जैसे ही आप पानी ऐड करेंगे बहुत ज़्यादा छींटें आनी शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ मैंने एक बार बीच में फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था, मैंने यहाँ पे फ्लेम ऑफ करके ही पानी ऐड किया है। इसको एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टू थर्ड कप ही पानी मैंने ऐड किया है, टू थर्ड कप हमने चीनी ऐड की थी और टू थर्ड कप ही मैंने इसमें पानी ऐड किया है। एक बार हम इन सभी को मिक्स कर लेंगे, फ्लेम को ऑन करके एक बार हम इसको एक मिनट तक के लिए पकाएंगे और ये जैसे ही अच्छे से पक जाएगा इसको ठंडा होने के लिए एक तरफ रख देंगे। अब हम यहाँ एक बार Nuts चेक कर लेते हैं जिसको हमने ओवरनाइट सोक होने के लिए रखा था। अभी आप देख सकते हैं जो Nuts है वो बहुत अच्छे से सोक हो चुके हैं, जो जूस है वो Nuts में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है। अगर आप क्रिसमस पे plum cake बनाने के लिए सोच रहे हैं तो आप आराम से ओवरनाइट सोकिंग करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ओवरनाइट सोकिंग भी बहुत सफिशिएंट है। इसी के साथ अब हम करते हैं केक के लिए बैटर की तैयारी, जिसके लिए यहाँ मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ वन फोर्थ कप मिल्क लिया है और उसी के साथ यहाँ मैंने वन फोर्थ कप ऑयल लिया है। जो ऑयल है वो मैंने फ्लेवर्ड ऑयल नहीं लिया है, वो फ्लेवर्ड लेस ऑयल है। इसी के साथ यहाँ मैं थोड़ा सा वनीला एक्सट्रैक्ट यूज़ कर रही हूँ। सभी को एक बार हम मिक्स कर लेंगे। सजेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप चाहते हैं तो आप ऑयल की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट कोई भी यूज़ ऑयल या फ्लेवर ऑयल का इस्तेमाल मत कीजिए। इसी के साथ अब हम यहाँ ड्राई INGREDIENTS ऐड करेंगे। वन कप मैदा ऐड की है मैंने यहाँ पे और उसी के साथ यहाँ मैंने तीन चम्मच Milk powder ऐड किया है। अगर आप चाहते हैं तो आप Milk powder स्किप कर सकते हैं, बट Milk powder का जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ये दालचीनी का पाउडर है जो हमने पहले से बना के तैयार करके रखा हुआ था। सभी को हम एक बार मिक्स कर लेंगे और छान लेंगे। सभी को अच्छे से मैंने यहाँ पे छान लिया है और एक बार हम सभी को मिक्स कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं जो बैटर है ये बहुत ही ज़्यादा ड्राई है। तो अभी हमने जो शुगर को कैरेमलाइज करके जो कैरेमल बनाया था अब हम इसमें ऐड करेंगे और इसका एकदम स्मूथ सा बैटर बना के तैयार कर लेंगे। अभी यह बैटर हमारा थोड़ा सा थिक है तो मैं इसमें थोड़ा सा और मेल्टेड शुगर डाल के इसको एक बार अच्छे से विस्क कर लूँगी। अभी यह स्मूथ बैटर बनके तैयार हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं हैं। अब इसी के साथ हमने जो Nuts को सोक करके रखा था अब हम इसमें Nuts ऐड करेंगे और सभी को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Nuts ऐड करने के बाद जो बैटर की कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट हो जाती है। अगर आपको लगता है कि आपका जो बैटर है वो पतला है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा ऐड कर सकते हैं और अगर आपको लगता है कि जो आपका बैटर है वो थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करके इसको पतला कर सकते हैं। सभी Nuts को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो बैटर है वो बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर एक छलनी रख रही हूँ और मैं उसमें डाल रही हूँ one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और थोड़ा सा salt, pinch of salt डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। सभी को हम एक बार अच्छे से छान लेंगे।
और अब हम इसको बैटर के साथ मिक्स कर लेंगे। Baking powder और baking soda डालने के बाद हमें तुरंत केक को बेक होने के लिए रखना है, अदरवाइज़ क्या होगा, इसका एक्टिवेशन ख़त्म हो जाएगा और जो केक है वो फूलेगा नहीं और वो सॉफ्ट भी नहीं बनेगा। बैटर बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसको बेक करेंगे, जिसके लिए यहाँ मैंने पहले से ही केक टिन को तैयार करके रखा हुआ था। बटर पेपर और ग्रीस करके मैंने केक टिन को पहले से ही रखा हुआ था। अब हम इसमें केक का बैटर डाल देंगे। अब मैं केक को प्री हीटेड कढ़ाई में बेक होने के लिए रख दूँगी। यहाँ मैंने कढ़ाई को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। आप किसी भी बर्तन में नमक डाल दीजिए और इस तरह से एक स्टैंड रख दीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा सा टिन को संभाल के रखिएगा क्योंकि ये जो कढ़ाई है बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है। यहाँ मैंने केक को अभी ऊपर से डेकोरेट नहीं किया है क्योंकि अगर अभी हम इस स्टेज पर ऊपर से डेकोरेट करेंगे तो जो सभी Nuts हैं वो अंदर चले जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं तीस मिनट हो चुके हैं। अभी जो केक है वो हाफ कुक हो गया है। अब मैं केक को ऊपर से इस स्टेज पर डेकोरेट करूँगी। आप जिस मनपसंद से चाहें आप उस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े से किशमिश, थोड़ी सी मिक्स टूटी फ्रूटी, थोड़े से मैंने बादाम और काजू लिए हैं। मैंने इस तरह से इसको डेकोरेट किया है। केक को हम टोटल 45 टू 60 मिनट्स तक के लिए बेक करेंगे। अभी सिर्फ 30 मिनट्स हुए हैं तो अभी मैंने इसको और बेक होने के लिए कवर करके रख दिया है। यहाँ पे 45 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम एक बार चेक कर लेते हैं जो केक है वो हमारा अच्छे से बेक हो चुका है या नहीं। टूथपिक की हेल्प से हम इस तरह से केक को चेक करेंगे। अगर टूथपिक एकदम क्लीन बाहर आ रही है तो आप समझिएगा जो केक है वो अच्छे से बेक हो चुका है। आप देख सकते हैं जो टूथपिक है वो एकदम क्लीन है, तो इसका मतलब जो केक है वो अच्छे से बेक हो चुका है। यहाँ मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है और अब हम केक टिन को बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसको यहाँ पे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही केक ठंडा हो जाएगा हम इसको साइड से इस तरह से नाइफ़ की हेल्प से रिमूव कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से रिमूव हो रहा है और आप देख सकते हैं कि ये कितना सॉफ्ट भी दिख रहा है। अब हम केक को डीमोल्ड करेंगे, जिसके लिए मैंने इसके ऊपर इस तरह से एक प्लेट रख दी है और अब मैं इसको उल्टा करके थोड़ा सा इसके ऊपर टैप टैप करूँगी और अब आप देख सकते हैं जो केक है वो कितनी आसानी से बाहर निकल आया है। और अब यहाँ बटर पेपर को रिमूव कर दीजिए, आसानी से हट जाएगा ये। आप देख सकते हैं जो केक का कलर है वो कितना अच्छा आया है, एकदम ब्राउनिश कलर है। जो एक्चुअल क्रिसमस का जो केक बनता है, जो एक्चुअल क्रिसमस के केक का जो कलर होता है, ये वही आया है। और ये देखिए कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। इस क्रिसमस पे आप इस केक को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में सभी बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें रम स्किप करके आप इसमें जूस का यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा Nuts इसमें दिख रहे हैं। इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है।
इस क्रिसमस के सेलिब्रेशन पे आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोगों को इसका टेस्ट कैसा लगा। वीडियो आज की पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।